वेलकम चुनॉले सीकर्स गाइस तो नाकपुरी उनिवसिटी के एक्जामनेशन के ऊपर एक बहुत इंपोर्टन आर्टिकल आया है और इसमें यह भी बोला गया है कि इसके ऊपर जो ऑफिशल नोटीस है वो भी हमें देखने को मिल जाएगा जल्दी ही इसके अलाव जो एक् आपको मिलते रहे हैं मैं बात करता हूँ एक्जामनेशन के ऊपर तो और कुछ एक्जामनेशन का इस पोस्पांड हो सकते हैं ऐसे कुछ हमें जो हिंट्स है वो आर्टिकल के तुरू मिल रहे है इस आर्टिकल की मेन हेडलाइन है गाइस नाकपुरी उनिवसिटी तो डिफ पर और इट्स पोस्ट ग्राजुएट और एक्स्टरनल एक्जामनेशन इस जो हमें इस आर्टिकल के तुरू मिल रहे है इसके अलग इसके ओपर जो ऑफिशल नोटीस है उसके भी आजाने के चांसे लग रहे है में भी शाम तक जो ऑफिशल अपडेट है इसके ऊपर वो इस एक्जाम्स वेर एंटरस्टेट तो थे कॉलेज़ेस बट देटू वेर फाइंडिंग डिफिकल्ट टू कंडग्ट देम अज मेनी अफ देर एंप्लोई हैं तो यह जो एक्जामनेशन से वो कॉलेज लेवल पर होने वाली थी है बट कॉलेज लेवल को भी डिफिकल्ट जा रहा है एक्जामनेशन लेने के लिए क्योंकि कॉलेज के जो स्टाफ है उसको भी कोरोना हुआ है और वह भी पॉजिटिव निकल रहा है दे यूदिवर्सिटी और इस आर्टिकल में और भी बहुत सारी बाते लिखी है तो इस आर्टिकल की जो लिंक है वह आपको डिस इसके अलाव गाईज और एक हमें जो आर्टिकल है वो देखने को मिल रहा है जिसकी जो में एड लेने गाईज वो है extend date for exam form submission CNET members तो जो जो exam form filling process की जो dates है गाईज उसको extend करना चाहिए ऐसे कुछ जो चीज है वो निकल के आ रही है और ऐसा होना चाहिए क्योंकि अगर exam form filling process की जो dates है गाईज वो extend होती है तो काफी सारे जो student जो भी form भर नहीं पा रहे है या फिर जिनको difficulties आ रही है जो नागपूर में नहीं रहते है और जिनको physical forms बगर भरने है तो उनको मतलब problem नहीं हो गया अगर जो dates वगर है वो extend होती है तो इसमें लिखा है guys in the view of continuous lockdown demand to extend date of submission of exam application form for summer 2021 exams the last date of submission of examination forms of RTMNU is May 8-15 RTMNU CNET members Dinesh, Sharma, Vishnu, Chande have appealed to the vice chancellor to extend the date तो जो CNET members है guys उन्होंने vice chancellor को बोला है कि जो examination form filling process की जो dates है उनको extend करना चाहिए क्योंकि lockdown है और lockdown के वज़े से काफी सार जो students है उनको exam form fill करने के जो problems है वो आ रही है तो क्या guys exam form filling process की जो dates है वो extend होना चाहिए या नहीं होना चाहिए तो एक बार comment section में ज़रूर बता देना ठीक है इसके अलगे जो April में examinations UG की cancel हुई थी उनके अभी तक कोई भी जो updates है वो हमें देखने को नहीं मिल रहे है और अभी और postpone के ही जो updates है वो देखने को मिल रहे है तो जो exam cancel हुए थे उसके तो update नहीं आये है बट आने वाले जो post graduate और external exam से उनको भी अब postpone कर दिया आएसे कुछ जो updates है वो में देखने को मिल रहे है तो यह सारे updates है इसके अलगे बीच में जो cheating case वगरे का था उसके ओपर अभी तक कोई भी मतलब confirm update नहीं आया है तो उसका tension लेनी के ज़रूरत नहीं है और आने वाले कुछ दिनों में direct second year students की जो examination से वो शूरू होने वाली तो जितने भी instructions वगरे वो देख लिना ताकि आपको सारी जो चीज़े वो पता चल जाए ठीक है इसके अलगे अगर आफिचल update आ जाता है तो उसका भी जो update है वो मैं आपको मेरे वीडियो के तुरू दे दूंगा ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही गाई होप सो आपको आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इस तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपको notifications के तुरू updates मिलते रहे